नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi 9 है, Redmi 9 Activ है, तो आप वॉलपेपर कैसे चेंज कर सकते हो। तो चेंज करने के लिए ऐसे आप ऐसे होल्ड करोगे और यहाँ पे वॉलपेपर के ऑप्शन आ जाते हैं, तो आप डायरेक्टली वॉलपेपर पे चले जाओगे। अब वॉलपेपर पे चले जाओगे तो आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज बहुत सारे वॉलपेपर मिलते हैं। आप खोलोगे तो इस कैटेगरी के बहुत सारे वॉलपेपर, यहाँ पे टॉप वॉलपेपर मिलते हैं, यहाँ पे लाइव वॉलपेपर मिलते हैं और यहाँ पे आपको सेलेक्टेड मिलते हैं और यहाँ पे आपको न्यू मिलते हैं, कुछ ऐसे। ओके, तो अब अगर आपको वॉलपेपर सेट करना है तो यहाँ पे सेट करने के लिए आपको क्या करना है कि किसी भी एक वॉलपेपर को आप यहाँ से चूज कर सकते हो। जैसे मान के चलो ये वाला वॉलपेपर चूज करना है तो ये मैंने कर लिया, ये download पे क्लिक कर लिया, ठीक है। आ, ये चलता फिरता वॉलपेपर हो गया। चलो मैं बैक कर देता हूँ, किसी और को कर लेता हूँ, क्योंकि लाइव वॉलपेपर में मैंने इसको इंक्लूड कर रखा है। ये वाला वॉलपेपर, यार ये लाइव पे लाइव लाइव क्यों आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे चूँकि मैं लाइव वाले सेक्शन पे हूँ, मैं कैटेगरी में चला जाता हूँ और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ यार न्यू के कुछ। तो ये वाला वॉलपेपर है, ये वाला मुझे सेलेक्ट करना है, तो टैप टू प्रीव्यू कर लूँगा और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर दूँगा। अब ये वॉलपेपर मुझे लॉक स्क्रीन पे करना है, होम स्क्रीन पे करना है या दोनों पे करना है। अगर सिर्फ आपको लॉक स्क्रीन पे करना है तो लॉक स्क्रीन पे कीजिए, होम स्क्रीन पे कीजिए करना है, होम स्क्रीन पे, दोनों पे करना है, तो दोनों पे कर दिया मैंने। तो ये देखो यहाँ से सेट हो गया आपको। अब मान के चलो फिर से वॉलपेपर मुझे चेंज करना है, तो ऐसे होल्ड करूँगा, होल्ड करके ये जो वॉलपेपर का सेटिंग है इस पे जाऊँगा और यहाँ से कोई और वॉलपेपर यहाँ से ऐसे ले लूँगा और इस वॉलपेपर को ऐसे जब भी मैं कर रहा हूँ ये वीडियो आ रहा है। अब यहाँ पे आ, मैं सेलेक्टेड वाले पे चला जाता हूँ, जैसे ये वॉलपेपर है तो ये अप्लाई पे करता हूँ और ये लॉक स्क्रीन पे लगाना चाहता हूँ तो ऐसे लॉक स्क्रीन पे लगा दूंगा। लॉक स्क्रीन पे जो लगाते हो ना वो ग्लैंस में सेट हो जाता है, अगर आपका ग्लैंस है तो। ओप्पो में एक कमी होती है, जब उसका मैगजीन ऑन होता है तो मैगजीन बंद हो जाता है लॉक स्क्रीन के चक्कर में, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है। ओके, अब ये सेट हो गया। लेकिन अगर गैलरी में से कोई फ़ोटो अगर लगाना चाहते हैं तो आप कैसे लगाओगे, तो गैलरी ओपन कर लोगे, गैलरी में से जिस फोटो को लगाना चाहते हो ऐसे क्लिक कर लोगे। क्लिक करके आपको यहाँ पे यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन पे जाओगे तो सेट एज वॉलपेपर का ऑप्शन आएगा, यस पे क्लिक करोगे और आप देख सकते हो कि जो आपका फाइल है ये वाला, ये प्रिपेयर्ड हो रहा है वॉलपेपर के लिए, तो आपको वेट कर लेना है। अब आपको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है और अप्लाई कर देना है, या फिर मोर भी पे करोगे तो वॉलपेपर की डायरेक्ट सेटिंग पे चले जाओगे। तो यहाँ पे वो सेम चीज़ है, आप दोनों पे करना चाहते हो, लॉक स्क्रीन होम स्क्रीन पे लगाना चाहते हो, तो ये मैंने अप्लाई कर दिया। तो ये देखो ये अप्लाई हो गया। वरना आपको अगर डिफ़ॉल्ट वापस से लाना है तो आप ऐसे वॉलपेपर पे जाओगे, प्रोफाइल पे जाओगे इस पर, और ये आपके वॉलपेपर्स हैं, जितने भी वॉलपेपर्स हैं वो सारे यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ से जो भी वॉलपेपर आपको लगाने हैं वो आप वॉलपेपर यहाँ से चूज कर लो और अप्लाई कर दो, दो बोथ कर दो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।